हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Home Art में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही प्यारा सा डोरमैट्स का डिज़ाइंस, जो बिल्कुल ही छोटी छोटी बची हुई कतरन से हम बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखो फ्रेंड्स, ये छोटी छोटी पीस बचे हुए हैं, जब हम सिलाई करते हैं तो उनमें से बच जाता है। अगर आप सिलाई नहीं करते हो तो आपको इस तरीके से छोटे छोटे पीस है वो पुराने कपड़े के भी तैयार कर सकते हो। तो ये देखो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे। अगर हमारे पास में ज़्यादा कपड़ा है तो उसको हम फोल्ड कर लेंगे, नहीं है तो हम छोटा कपड़ा है तो उससे भी हम छोटे छोटे पीस है वो तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ से इसकी चौड़ाई ली है मैंने तीन इंच, इस तरीके से देखो, और इसकी हम लंबाई नाप लेते हैं। पहले इसकी कटिंग कर लेते हैं। तीन इंच हमें चौड़ाई लेनी है। अब यहाँ से हम इसकी लंबाई देखेंगे तो ये लंबाई है इसकी पाँच इंच। ऐसे फ्रेंड्स हमें जितना भी हमारे पास में कपड़ा है उस सब कपड़े के अंदर से इस तरीके से हमें पीस को तैयार करना है। अगर हमारे पास में ज़्यादा कपड़ा है तो हम उसको फोल्ड कर कर पीस को तैयार कर सकते हैं। अगर हमारे पास में कम कपड़ा है, छोटा छोटा कपड़े पड़े हैं, तो उससे हम इस तरीके से पीस को तैयार कर लेंगे। इस तरीके से देखो, तीन इंच चौड़ी और पाँच इंच लंबी ऐसे हम पट्टी को कट करेंगे। तो दोस्तों, मेरे पास में जो भी कपड़ा था उनको मैंने इस तरीके से कटिंग कर कर तैयार कर लिया है। अब हमें इसको सिलाई कैसे करेंगे देखो, ऐसे हम पीस को रखेंगे इस तरीके से, ऐसे हम पीस को रखेंगे, इसके ऊपर दूसरा पीस रखेंगे, यहाँ एक सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। ये हो गया। फिर इसके नेक्स्ट आगे हम दूसरा पीस रखेंगे, इसके ऊपर हम सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। ऐसे फ्रेंड्स हम हर एक पीस को रखते जाएंगे और उसके ऊपर हम सिलाई से इसको कवर करेंगे। देखो, सीधे के ऊपर उल्टा पीस रखते जाना है और एक लंबी सी पट्टी को तैयार करेंगे। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को बिना स्किप के लास्ट तक देखें। आपको लास्ट तक स्टेप बाय स्टेप अच्छी तरीके से डोरमैट्स का design है वो बनाना सिखाऊंगी। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स लोगों में से शेयर करें। अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर नए हैं या फिर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी आप प्रेस कर लें ताकि हर रोज़ आने वाले वीडियो का जो अपडेट है वो आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो अब हम इसके ऊपर पट्टी रखेंगे, फिर हम सिलाई लगाएंगे। देखो फ्रेंड्स, ऐसे हम एक लंबी सी पट्टी को तैयार कर लेते हैं इस तरीके से। तो दोस्तों देखो, बनाने में डोर ये डोरमैट बहुत ही आसान है, बट आपको देखकर ऐसे लग रहा होगा कि कैसे हम ये छोटे छोटे पीस को जॉइंट करेंगे और कैसे हम एक डोरमैट्स बना पाएंगे।
नहीं, देखो बनाने के बाद में ये बहुत ही शानदार डोरमेट्स का design है वो लगेगा। अब हमें क्या करना है, देखो इस तरीके से जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसको हम कट कर देंगे। जो सिलाई करने के बाद में थोड़ी थोड़ी एक्स्ट्रा कतरन दिख रही है उस सबको हम कट करके अलग कर लेंगे और एक लंबी सी पट्टी है वो हम इस तरीके से तैयार कर लेते हैं। तो ये देखो मैंने काफ़ी एक लंबी पट्टी है वो तैयार कर ली है, हर एक अंदर जॉइंट करते करते सिलाई लगाते लगाते। तो दोस्तों आपको जितना ही बड़ा Paydan बनाना है तो आप आसान तरीके से ये बना सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आप इसको जैसे जीन्स की पैंट है या फिर शर्ट है या फिर टी शर्ट है, उससे भी आप इस तरीके से पुराना कपड़ा पड़ा है आपके पास में तो उसकी भी आप ऐसे कट पीस कर कर उसको भी आप बना सकते हैं। अब हम इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद में कॉर्नर के ऊपर हम एक सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। बिल्कुल ही कॉर्नर के ऊपर हमें एक बारीक सी सिलाई लगानी है इस तरीके से। देखो इसको यहाँ पे हम फोल्ड करते जाएंगे और इसको सिलते जाएंगे। तो दोस्तों जितनी ये मैंने पट्टी सिल कर तैयार की है उतनी पट्टी पर हम इस तरीके से एक लंबी सिलाई लगाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स आप भी इसे एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, क्योंकि ये बनाने में बहुत ही आसान है और पूरा doormats बनने के बाद में देखना बहुत ही शानदार ज़बरदस्त इसका design है वो बनकर तैयार होगा। तो ऐसे हमने फ्रेंड्स इसको सिलकर तैयार कर लिया है। देखो एक लंबी पट्टी है, उसके ऊपर मैंने आसान तरीके से सिलाई से इसको कवर कर लिया है। अब हम इसके ऊपर अच्छे से प्रेस से कवर करेंगे। फिर हम देखो, सॉरी पहले हम इसको सीधा कर लेते हैं सेफ्टी पिन डाल के इस तरीके से। देखो एक सिरे पे हम सेफ्टी पिन को अटैच करेंगे और इसको दूसरे सिरे पे हम लेके जाएंगे। उसके बाद में हम इसको ऊपर प्रेस से कवर करेंगे। देखो ध्यान से हमें धीरे धीरे इसको निकालना है, कहीं जल्दबाजी ना करें, नहीं तो ये हमारी सेफ्टी पिन है वो खुल जाएगी और बीच के अंदर हमारे थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी। इसे बेटर है कि हम इसको धीरे धीरे इस तरीके से बिल्कुल ही आराम आराम से हम इसको कवर करेंगे। इस तरीके से देखो ऐसे हमें आराम से पूरी पट्टी के अंदर जो सेफ्टी पिन है उसको निकालते हुए इसको हम दूसरे सिरे पे निकाल लेंगे इस तरीके से खींचते खींचते। तो दोस्तों ये देखो इस तरीके से यहाँ तक मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। इसी तरीके से बाकी को भी हम इस तरीके से निकाल कर लास्ट में सेफ्टी पिन को दूसरे सिरे पे निकाल लेते हैं। अब देखो ये सेफ्टी पिन निकल गई है। अब यहाँ से हम इसको खोल लेंगे। अब इस पट्टी को हम धीरे धीरे सीधा कर लेंगे। जो हमने सिलाई लगाई, जॉइंट लगाई, वो सब अंदर की ओर चले जाएंगे, एक भी जॉइंट है वो बिल्कुल भी नहीं दिखेगा।
इसको सीधा कर लेते हैं, देखो इस तरीके से बहुत ही ध्यान से हमें इसको सीधा करना है। अगर पट्टी हमारी छूट गई तो हमें फिर से दिक्कत होगी, फिर से सेफ्टी पिन की सहायता से इसको सीधा करना पड़ेगा। अब हम सीधा कर लिया है। अब इसके ऊपर हम अच्छे से प्रेस कर लेते हैं। फिर हम एक सिरे पे यहाँ से मोड़ लगाएंगे, यहाँ से थोड़ा सा फोल्ड कर कर एक सिलाई करेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमने पूरे के ऊपर इस तरीके से सिलाई कर ली है। अब हम देखो एक सिरे पे हमने फोल्ड कर कर सिलाई कर लिया है और दूसरे सिरे के अंदर से हमें क्या करना है, किस तरीके से हमें एक डोरमैट्स का design है वो इसको देकर तैयार करेंगे। उसके लिए हमें क्या चाहिए, देखो इस तरीके से बिल्कुल ही वेस्ट पड़ी हुई कतरन है जो हमारे कोई काम में नहीं आती है। जैसे हम दरी बनाते हैं तो उसमें से इस तरीके से छोटे-छोटे पीस बच जाते हैं, या फिर हमें सिलाई करते हैं तो उस तरीके से भी उसके अंदर से ये छोटे-छोटे पीस हैं वो बच जाते हैं। अगर हमारे पास में पुराना कपड़ा है जो कोई काम में नहीं आ रहा है तो उसके अंदर से हम कटिंग करके ऐसे पीस हैं वो तैयार कर सकते हैं। और इसके अंदर हम इसको शिफ्ट करेंगे और एक बहुत ही गुदगुदा और सॉफ्ट कलरफुल है वो doormat हमारा बनकर तैयार होगा। देखो ऐसे हमें कपड़े को लेना है, जो ये रीयूज़ कपड़ा है जो कोई भी काम में नहीं आ रहा है, बिल्कुल ही थोड़ा-थोड़ा बचा हुआ कपड़ा है। इसके अंदर हम इसको फोल्ड करते जाएंगे और इसके अंदर हम इसको डालते जाएंगे। फिर हम कोई वस्तु लेंगे, या तो सिलाई लेंगे या कोई और चीज़ लेंगे, जो भी हमारे पास में लंबी पतली वस्तु है उससे हम इस तरीके से पूरी लास्ट तक पट्टी को कवर कर लेंगे। ऐसे थोड़ा-थोड़ा कपड़ा डालते डालते लास्ट तक पट्टी को हमें इस तरीके से इसको तैयार करना है, पूरी को हमें भरना है। इसको जो भी हमारे पास में कपड़ा है उस सबको हम इस तरीके से डालते जाएंगे और इसको हम इसके अंदर पूरे के अंदर कवर कर लेते हैं। तो ये देखो फ्रेंड्स, इस तरीके से बिल्कुल ही आराम आराम से मैंने इसके अंदर पूरी पट्टी के अंदर थोड़ा-थोड़ा कपड़ा डालते हुए पूरी को कंप्लीट कर लिया है। अब देखो एक साइड से मैंने पहले सिलाई लगाई थी, अब एक साइड से इस तरीके से हम फोल्ड कर कर सिलाई लगाएंगे, दोनों साइड से ऐसे हम इसको सिलकर तैयार करेंगे। तो मैंने दोनों साइड से इसको सिल लिया है। अब हमें क्या करना है, देखो इसका हमें डिज़ाइंस बनाना है। जैसे फ्रेंड्स आपको कोई भी आकार देना है, जैसे आपको सर्कल के अंदर बनाना है या फिर अंडाकार में या फिर स्क्वेयर के अंदर, जैसे भी आपको बेटर लगे उस शेप में आप इसको सिलाई से कवर कर सकते हैं। बट मेरे को ज़्यादा राउंड शेप के अंदर ही डोरमैट्स के design है वो बेटर लगते हैं, तो मैं ज़्यादातर राउंड के अंदर ही जो डोरमैट्स के design है वो बनाना पसंद करती हूँ। अगर आपको कोई और design है जैसे सर्कल में, अंडाकार में आपको पसंद है कि हमें इसके अंदर design बताओ, तो वो भी मैं आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगी। तो दोस्तों प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आज की वीडियो है वो आपको कैसी लगी और आपको इसके अंदर किस तरीके का ये design देखना पसंद है तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बनाकर दिखाऊँगी। तो इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे राउंड के अंदर और फोल्ड करते हुए ऐसे हम सिलाई करेंगे। बट फ्रेंड्स थोड़ा सा हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी हम सिलाई लगाएँगे तो दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा कपड़ा उठाते हुए इसे सिलाई से कवर करेंगे, बिल्कुल ही बारीक बारीक सिलाई लगाएँगे। ये नहीं है कि हम थोड़ा थोड़ा कपड़ा उठाएँगे दोनों साइड से, बीच के अंदर से हमें सुई को लेते हुए सिलाई से इसको कवर करेंगे। ये इसकी सीधी साइड, ये इसकी उल्टी साइड। इस तरीके से देखो हम इसको सिलते सिलते इसको काफ़ी सिल लिया है मैंने। इसी तरीके से पूरे doormats को हमें जितना ही बड़ा doormat बनाना है तो उससे हमें ऐसे ही पूरे doormats को सिलाई कर कर तैयार करेंगे इस तरीके से। तो फ्रेंड्स जो हम सिलाई लगा रहे हैं ये, तो ये हमें ये नहीं है कि सिर्फ दोनों साइड से कपड़े कपड़े को लेकर सिलाई करेंगे, बीच के अंदर से सुई को निकालते हुए हम सिलाई लगाएंगे ताकि जो इसके अंदर जो रीयूज कपड़ा डाला हुआ है वो भी इसके साथ है सिलाई से कवर हो जाएगा। इस तरीके से मैंने फ्रेंड्स सिलते सिलते पूरे doormats को सिलकर तैयार कर लिया है। कितना ही शानदार कलरफुल हमारा ये doormats बनकर तैयार हुआ है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Bye friends, thanks thanks for watching. फिर मिलते हैं इसी तरीके से।